Good day to all of you. मैं आशा करता हूँ कि आपको जो पिछली क्लास में पढ़ाया गया था, वह याद होगा। आज आप कुछ नया सीखेंगे, लेकिन उससे पहले जो भी आपने सीखा है, उसका रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि अपनी पिछली क्लास में क्या सीखा था? अभी तक आपने इम्प्रेस के स्टैंडर्ड टूलबार, व्यू मेन्यू के सब मेन्यू के बारे में सीख चुके हैं। स्टैंडर्ड टूलबार के अंदर हमने कौन-कौन से ऑप्शंस के बारे में सीखा था। स्टैंडर्ड टूलबार के अंदर आपने new, save, open, export as PDF और भी महत्वपूर्ण ऑप्शन के बारे में सीखा था। क्या आप बता सकते हैं ग्रिड को इम्प्रेस की फाइल से कैसे हाइड और शो करते हैं? ग्रिड ऑप्शन को दो तरीके से हाइड और शो कर सकते हैं। पहला विकल्प व्यू का है और दूसरा स्टैंडर्ड टूलबार में शो हो रहे ग्रिड ऑप्शन की मदद से। ग्रिड को हाइड करने के लिए सबसे पहले व्यू मेन्यू पर क्लिक करेंगे, फिर ग्रिड के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और फिर ग्रिड डिस्प्ले को सेलेक्ट करेंगे, जिससे ग्रिड लाइन हाइड और शो हो जाएंगी। पॉइंट्स का उपयोग क्यों करते हैं? पॉइंट ऑप्शंस का उपयोग इम्प्रेस में बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इसकी मदद से किसी भी ड्राइंग में अपने अनुसार कितने भी और कहीं भी पॉइंट ऐड कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप उस ड्राइंग को और भी बेहतर बना सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि फील्ड्स का उपयोग क्यों करते हैं? एडिट मेन्यू बार के फील्ड्स विकल्प से दिए गए कुछ पहले से ही फॉर्मेट को आप फील्ड्स विकल्प के ऑप्शंस को एडिट कर सकते हैं, यानी कि फील्ड्स के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाइपरलिंक का उपयोग क्यों करते हैं? हाइपरलिंक से आप किसी भी फाइल को लिंक के द्वारा उस फाइल का लिंक दे सकते हैं और ओपन करके उसका उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें, इम्प्रेस की फाइल को ओपन करें। आइए जानते हैं कि आज की क्लास में क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप सभी इंसर्ट और फॉर्मेट के बचे हुए सभी ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे, जैसे कि इंसर्ट में आप expand slide, summary slide, animated image, movie and sound, object, chart और फॉर्मेट मेन्यू के विकल्प जैसे कि पोजीशन and size, line, area, text, crop picture. उसके बाद कुछ टूल्स मेन्यू के ऑप्शन जैसे कि spelling, language, colour replacer, media player इत्यादि के बारे में सीखेंगे। क्योंकि आज की क्लास में आप सभी कुछ ज़्यादा विकल्पों के बारे में सीखेंगे, इसीलिए आप सभी सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आप सभी ने इस पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? आइए अब इंसर्ट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। आइए सबसे पहले समरी स्लाइड के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं समरी स्लाइड का उपयोग क्यों करते हैं? समरी स्लाइड का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आपको दी गई सभी स्लाइड के टाइटल के बारे में एक ही स्लाइड में देखना है तो आप समरी स्लाइड का उपयोग करेंगे, क्योंकि समरी स्लाइड आपको उन सभी टाइटल के नामों को दिखाएगा जिन स्लाइड पर आपने जो भी टाइटल दिया होगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं समरी स्लाइड का उपयोग कैसे और क्यों करते हैं। आइए वीडियो की मदद से समरी स्लाइड के बारे में सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक और स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद इसे टाइटल स्लाइड में कन्वर्ट कर दें। अब इसके टाइटल में कुछ भी टाइटल आप टाइप करें। हमने यहाँ पे स्माइली फेस टाइप किया। आप चाहें तो कुछ भी ड्रॉ करके उसका टाइटल उसके टाइटल में लिख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे अ स्माइली फेस टाइप किया। उसके बाद हमने ड्राइंग टूल बार की मदद से एक स्माइली को ड्रॉ किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरीके से आप भी ड्रॉ कर सकते हैं। अगर इसके अंदर फॉर्मेटिंग करना है, फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। हमने इसका कलर चेंज किया। आप देख सकते हैं हमारे पास अभी दो स्लाइड है। पहला स्लाइड जिसमें हमने पैराग्राफ को टाइप किया था अबाउट इंटरनेट के बारे में, और सेकंड अभी हमने एक ड्राइंग बनाया। तो पहले वाले स्लाइड को सिलेक्ट कर लें, इंसर्ट मेन्यू पे जाएं और समरी स्लाइड पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप समरी स्लाइड पे क्लिक करेंगे एक और स्लाइड बन के आ जाएगा। उसके अंदर जो भी आपने टाइटल लिखा था उस टाइटल का यहाँ पे समरी आ जाएगा। आप वीडियो में देख सकते हैं। पहले में टाइटल अबाउट इंटरनेट का था, यहाँ पे अबाउट इंटरनेट। फिर सेकंड स्लाइड में आ स्माइली फेस था, आ स्माइली फेस यहाँ पे लिखा हुआ आ गया।
तो इस प्रकार से आप समरी स्लाइड की मदद से एक अलग से स्लाइड को इंसर्ट हो सकता है, एक से अलग स्लाइड इंसर्ट हो जाएगा और उसके अंदर जितने भी टाइटल लिखा हुआ है वो टाइटल लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप समरी स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं एक्सपेंड स्लाइड से क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? एक्सपेंड स्लाइड समरी स्लाइड के साथ में काम करती है, क्योंकि जब आप सभी स्लाइड की एक समरी स्लाइड को बनाते हैं और भी समरी स्लाइड पर अलग-अलग टाइटल में देखना चाहते हैं जो कि समरी स्लाइड में है, तो आप एक्सपेंड स्लाइड का उपयोग करेंगे। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि एक्सपेंड स्लाइड का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एक्सपेंड स्लाइड के बारे में सीखते हैं। एक्सपेंड स्लाइड की मदद से जो आपने समरी स्लाइड की मदद से जो टाइटल लिख के आया था उसे आप अलग स्लाइड में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर एक्सपेंड स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। तो आप देखेंगे जो अलग से स्लाइड के अंदर समरी लिख के आया था उसे अलग से स्लाइड में कन्वर्ट कर दिया और उसके टाइटल में जो समरी लिख के आया था उसके टाइटल में वही चीज़ लिखा हुआ आ गया है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, तीसरे स्लाइड पे अबाउट इंटरनेट और चौथे स्लाइड पे अ स्माइली फेस लिखा हुआ आ गया। ये एक अलग-अलग स्लाइड में बन के आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप एक्सपेंड स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। अगला option animated image का है। क्या आप जानते हैं animated image option का उपयोग क्यों करते हैं? इम्प्रेस के अंदर animated image का option भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि animated image option की मदद से आप अपने स्लाइड पर लगाई गई पिक्चर अथवा गैलरी को आप एक animated image की तरह देख सकते हैं। animated image का मतलब है कि किसी भी इमेज में समय-समय पर हो रही गतिविधियां से है, क्योंकि animated image के क्योंकि animated image बनाने के बाद अगर आप उन सभी पिक्चर को एक साथ देख सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं animated image विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर animated image का आइए वीडियो को देखकर animated image के बारे में सीखते हैं कि इसका उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर animated image option को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। फिर से आप इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें। अब कोई भी पिक्चर को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने पिक्चर option को सेलेक्ट किया।
यहाँ से हमने एक पिक्चर को सेलेक्ट किया, फिर ओपन पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पिक्चर इंसर्ट हो चुका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब अप्लाई ऑब्जेक्ट पे सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्योंकि हमें यहाँ पे एक से ज़्यादा पिक्चर को इंसर्ट करना है, इसीलिए इस पिक्चर को डिलीट किया। फिर से इंसर्ट मेन्यू पे हमने क्लिक किया, पिक्चर ऑप्शन को सेलेक्ट किया, फ्रॉम फ़ाइल ऑप्शन को सेलेक्ट किया। अब हम किसी दूसरे पिक्चर को सेलेक्ट कर लेंगे, फिर उसे ओपन करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पिक्चर इंसर्ट हो चुका है। फिर अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो भी आपको एनिमेशन लगाना है वो आप एक से ज़्यादा पिक्चर पे लगाएँगे, इसीलिए आपको एक से ज़्यादा पिक्चर को इंसर्ट करना है। फिर से पिक्चर को इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, पिक्चर ऑप्शन को सेलेक्ट करें। अब किसी दूसरे पिक्चर को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे थर्ड पिक्चर को सेलेक्ट किया, फिर ओपन पे क्लिक किया। जैसे ओपन पे क्लिक किया ये पिक्चर इंसर्ट हो चुका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ऑब्जेक्ट अप्लाई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमने अप्लाई ऑब्जेक्ट का ऑप्शन इसको सेलेक्ट कर लिया, तो ये पिक्चर भी सेलेक्ट हो चुका है। तो अब तक हमने तीन पिक्चर को सेलेक्ट कर चुके हैं, तो इसे डिलीट कर दें, फिर से एक नया पिक्चर इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से कोई से भी पिक्चर को सेलेक्ट करें, फिर इसे ओपन कर लें। इस पिक्चर को सेलेक्ट करके फिर से अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर दें, डिलीट कर दें। फिर से एक नई पिक्चर को इंसर्ट कर लें। फ्रॉम फ़ाइल को सेलेक्ट किया, फिर से हमने एक पिक्चर को इंसर्ट कर लिया। इसमें से किसी एक ऑब्जेक्ट, किसी एक पिक्चर को हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ओपन पे क्लिक करेंगे, वह पिक्चर इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक करें और क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक कर दें। तो यह जो आपका एनिमेटेड इमेज है वो बन चुका है। इसे आप नॉर्मल व्यू में नहीं देख सकते, इसको देखने के लिए आपको स्लाइड शो करना होगा। जब आप स्लाइड शो करेंगे, F5 press करेंगे तो आप देखेंगे जो सारे पिक्चर है वो एक साथ प्ले होगा। यहाँ पे देखिए हमने इस पिक्चर पे क्लिक किया, फिर एक बार हमने डाउन एरो की यूज किया, आप देखते देख सकते हैं जितने भी हमने पिक्चर को इंसर्ट किया था वो ऑटोमेटिक प्ले हो रहा है। ये पाँचों के पाँचों पिक्चर आप इसे ऑटोमेटिकली प्ले कर सकते हैं एनिमेटेड पिक्चर की, एनिमेटेड इमेज की मदद से। तो इस प्रकार से आप एनिमेटेड इमेज का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प मूवी एंड साउंड का है। इस विकल्प के द्वारा आप अपने इम्प्रेस की स्लाइड पर किसी मूवी या किसी सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं और उसको एक फ़ाइल में एडिट कर सकते हैं या फिर अपने इम्प्रेस की करंट स्लाइड पर जो भी फ़ाइल चाहे उसे प्ले कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं मूवी एंड साउंड का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से मूवी एंड साउंड ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। मूवी एंड साउंड ऑप्शन की मदद से आप अपने स्लाइड पर कोई भी मूवी, कोई भी वीडियो या किसी भी प्रकार के साउंड या ऑडियो आप इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर मूवी एंड साउंड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जहाँ पे भी आपने मल्टीमीडिया को सेव किया है जिसे आप इंसर्ट करना चाहते हैं, उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें, उस फ़ाइल को आप सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे वीडियोस ऑप्शन को सेलेक्ट किया और यहाँ पे वाइल्ड लाइफ एक वीडियो है उसको हमने सेलेक्ट कर लिया। फिर ओपन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो वीडियो है वो हमारी स्लाइड पे इंसर्ट हो चुकी है। आप इसे देख सकते हैं, प्ले करके देख सकते हैं, इसे सेव करके प्रेजेंटेशन के रूप में भी आप इसे देख सकते हैं। आप हर एक स्लाइड पर अलग अलग प्रकार की मूवीज एंड साउंड को लगा सकते हैं, उसका एक प्रेजेंटेशन आप बना सकते हैं। इसको प्ले करने के लिए यहाँ पे प्ले का बटन है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे जो भी आपने मूवी या साउंड को इंसर्ट किया है वो प्ले होने लगेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये वाला बटन पॉज का है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो पॉज हो जाएगा। अगर आपको स्टार्टिंग से, से स्टॉप करना है तो आप स्टॉप पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको साउंड म्यूट करना है तो आप यहाँ से म्यूट कर सकते हैं। अगर इसके साथ एक और वीडियो को आप ऐड करना चाहते हैं तो आप फिर से आप देख सकते हैं, जैसे वीडियो में आपको इस वाले बटन की मदद से आप कोई भी मूवी साउंड को फिर से आप इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जहाँ पे भी आपको लोकेशन, जिस लोकेशन पे भी आपका साउंड या वीडियोस है, मल्टीमीडिया है, आप वहाँ से इसे सेलेक्ट करके आप इसे इंसर्ट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप मूवी एंड साउंड विकल्प का उपयोग कर सकते हैं, उसे आप अपने स्लाइड पर इंसर्ट करके उसे आप देख सकते हैं।
क्या बता सकते हैं ऑब्जेक्ट ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? ऑब्जेक्ट ऑप्शन का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी फाइल, पिक्चर और किसी क्लिप आर्ट को एक ऑब्जेक्ट के रूप में देखना चाहते हैं, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऑप्शंस पहले से ही उपलब्ध होते हैं, जैसे कि O L E, object, plugin, formula, ये अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं ऑब्जेक्ट के लिए। यहाँ पर ओ एल ई का मतलब होता है ऑब्जेक्ट लिंक्ड एंड एम्बेडिंग, मतलब कि आप उसे अपने करंट सीट पर एक ऑब्जेक्ट के रूप में उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑप्शंस के द्वारा इन ऑब्जेक्ट्स को अपने डॉक्यूमेंट में कैसे इंसर्ट करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ऑब्जेक्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जिस स्लाइड पर भी आप ऑब्जेक्ट विकल्प का उपयोग करना चाहते हैं उस स्लाइड को पहले सेलेक्ट कर लें। हमने थर्ड स्लाइड को सेलेक्ट किया यहाँ पे, फिर अपने पॉइंटर को इंसर्ट मेन्यू पे लेके आए, वहाँ पे क्लिक कर दें, फिर ऑब्जेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करें। यहाँ पे आप ओ एल ई ऑब्जेक्ट इस ऑप्शन को सेलेक्ट करें तो आप यहाँ पे देखेंगे अलग-अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए होंगे, जैसे कि open office, spreadsheet, chart, drawing, formula, text, ये सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। अगर जो भी आप अपने स्लाइड पे इनमें से किसी का भी उपयोग करना चाहते हैं तो आप इन्हें इंसर्ट कर सकते हैं और उस पर आप कार्य कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे स्प्रेडशीट को ओपन किया तो आप देख सकते हैं स्प्रेडशीट की एक छोटी सी फाइल यहाँ पे ओपन हो चुकी है। आप इसके अंदर जितने भी स्प्रेडशीट के कार्य होते हैं वो सारे कार्य इसमें कर सकते हैं, चाहे वो डेटा टाइप हो या फॉर्मूला लगाना हो, आप सारे काम इस छोटे से स्प्रेडशीट फाइल के अंदर आप काम कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम यहाँ पे कुछ टाइप कर रहे हैं, आप भी इस तरीके से टाइप कर सकते हैं। अगर कोई भी आपको डिटेल्स लिखनी है तो आप इसके अंदर डिटेल्स लिख सकते हैं। इसके बाद इससे बाहर आने के लिए आपको इस फाइल से थोड़ा सा बाहर क्लिक करना है। जैसे ही बाहर क्लिक करेंगे तो जो आपने डेटा टाइप किया था वह सिर्फ आपको यहाँ पे डेटा दिखाई देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर इसको आपको हटाना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, एक बार क्लिक करेंगे तो ग्रीन कलर का डॉट आ जाएगा, फिर उसे आप डिलीट कर सकते हैं। अगर उस पर डबल क्लिक करेंगे तो फिर से वह फाइल आ जाएगी, स्प्रेडशीट की फाइल फिर से आ जाएगी। अगर इसे आप हटाना चाहते हैं इसको एक बार सेलेक्ट कर लें और फिर आप डिलीट के बटन से इसे आप हटा सकते हैं। इसे आप डायरेक्टली क्लोज नहीं कर सकते। अगर डायरेक्टली क्लोज करेंगे तो जो आपकी फाइल है, ये फाइल इम्प्रेस की फाइल, वह भी क्लोज हो जाएगी। इसीलिए आपको इससे बाहर क्लिक करना है और इसको एक बार सेलेक्ट करने लेना है। जब इसको एक बार आप सेलेक्ट कर लेंगे तो ग्रीन कलर का डॉट बन के आ जाएगा और फिर आप डिलीट के बटन या राइट क्लिक करके इसे कट या डिलीट कर सकते हैं।
आइए एक बार फिर से देखते हैं ऑब्जेक्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर ओ एल ई ऑब्जेक्ट इस पर क्लिक कर दें। यहाँ पे क्रिएट न्यू पर पहले क्लिक है और फर्दर ऑब्जेक्ट हम यहाँ आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इस ऑप्शन की मदद से आप कोई अलग से ऑब्जेक्ट को आप इंसर्ट कर सकते हैं, उसका लिंक बन के यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे क्रिएट फ्रॉम फ़ाइल इस पर क्लिक किया। अब हम कोई पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे, ब्राउज करेंगे यहाँ से, ब्राउज पे क्लिक किया। यहाँ से कोई भी एक पिक्चर आप सेलेक्ट कर लें, जिस पिक्चर का भी आप लिंक देना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर लें। हमने इस पिक्चर हमने इस पिक्चर को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक किया। ओपन पे हमने क्लिक करके बाद करने के बाद ओके के बटन को क्लिक किया एक बार। जैसे ही ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, अभी आप देख सकते हैं वो पिक्चर ओपन हो चुकी है। इसे क्लोज कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ग्रीन कलर के डॉट दिखाई दे रहा है, इस तरह के आपको लिंक दिखाई दे रहा है। जब आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यह पिक्चर ओपन हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसे क्लोज करेंगे तो इस तरीके का आपको एक लिंक दिखाई देगा, जो आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है। जैसे ही आप इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो वह पिक्चर ओपन हो जाएगी। तो इस प्रकार से ऑब्जेक्ट मदद ऑब्जेक्ट की मदद से आप फाइल को, किसी भी फाइल को इसमें इंसर्ट करके उसमें काम कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट का लिंक भी दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ऑब्जेक्ट का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी आगे फॉर्मेट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे। सबसे पहले आप पोजीशन एंड साइज के बारे में सीखेंगे। इस विकल्प के द्वारा अपने इम्प्रेस की स्लाइड पर इंसर्ट किए हुए ऑब्जेक्ट के साइज को बढ़ा सकते हैं, उसे एक जगह से दूसरे जगह पर रख सकते हैं, उसे आप रोटेट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो लाइन टूल की मदद से आप उसे पॉइंट ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं पोजीशन एंड साइज के विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं पोजीशन एंड साइज का उपयोग कैसे करते हैं। पोजीशन और साइज की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर जो भी आपने इमेज को इंसर्ट किया है या पिक्चर को इंसर्ट किया है उसके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं और उसके साइज को बदल सकते हैं। एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक स्लाइड को इंसर्ट किया। अब इस पे आप कोई से भी इमेज या ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लें। हमने यहाँ पे एक ट्रायंगल को ड्रॉ किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने एक ट्रायंगल को यहाँ ड्रॉ कर लिया। आप चाहें तो ट्रायंगल को ड्रॉ कर सकते हैं या कोई दूसरे ऑब्जेक्ट को आप ड्रॉ कर सकते हैं।
हमने इसकी एक कॉपी बना ली, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसे कॉपी पेस्ट कर लिया। हमने कॉपी पेस्ट इसीलिए किया, जो भी हम इस ऑब्जेक्ट के अंदर चेंजेस करेंगे ताकि हमें पता चले कि उसके अंदर क्या क्या चेंजेस क्या क्या बदलाव हुए हैं। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक किया, फिर पोजीशन एंड साइज option को सेलेक्ट कर लिया। तो आप देख सकते हैं बॉक्स ओपन हो गया। फिर पोजीशन एंड साइज option को आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे पहला option पोजीशन है। पोजीशन में एक्स और वाई option दिए हुए हैं। अगर आप इसमें एक्स और वाई में चेंजेस करना चाहते हैं, अगर आप इसके एक्सिस को चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नंबर्स दिए हुए हैं, आप उसके नंबर्स को कम या ज़्यादा करके इसके एक्सिस को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अभी हमने इसके एक्सिस को चेंज किया तो आप देख सकते हैं वहां से इसका पोजीशन मूव होके थोड़ा सा नीचे आ गया। ये बेस पॉइंट है कि आप इसका कौन सा बेस पॉइंट बनाना चाहते हैं, वहां से आप एक बेस पॉइंट सेलेक्ट करके फिर इसके पोजीशन को आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगला option साइज का है। साइज से आप जो इसकी हाइट और इसकी विड्थ है इसको आप बढ़ा सकते हैं या उसको कम कर सकते हैं। जो आपकी रियल इमेज है उसके इमेज की साइज को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से उसके साइज को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो आपका जो ट्रायंगल था जिस पे आप चेंजेस कर रहे थे वो पहले वाले से उसके साइज इंक्रीज हो गया, उसका विड्थ भी बढ़ गया, उसकी हाइट भी बढ़ गया है और उसका पोजीशन भी चेंज हो गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप प्रोटेक्ट पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, आप उसके पोजीशन को चेंज नहीं कर सकते, उसके साइज को भी चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे पोजीशन है, अगर पोजीशन पे क्लिक करेंगे तो आप पोजीशन के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, आप जैसे वीडियो में देख सकते हैं। अगर उसके अंदर चेंजेस करना है तो आपको पोजीशन को अनसेलेक्ट करना होगा। इसी प्रकार से अब अगला option रोटेशन का है। रोटेशन पे आप क्लिक करें तो यहाँ पे भी आपको पिवट पॉइंट, पोजीशन एक्स और पोजीशन वाई दिया होगा कि आप कहाँ से चेंजेस कर सकते हैं, कौन सा पोजीशन आपको रोटेट करना चाहते हैं। फिर रोटेशन एंगल एंगल है। रोटेशन एंगल की मदद से आप जो आपको ऑब्जेक्ट है उसे आप रोटेट कर सकते हैं किसी भी एंगल में। जितने एंगल में आपको रोटेट करना है वो आप एंगल यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। जैसे वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है, हमने फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक किया, पोजीशन एंड साइज पे क्लिक किया। हमने यहाँ पे पोजीशन को सिलेक्ट कर लिया था, इसलिए वो option हाईलाइट नहीं हो रहे थे। जैसे कि आपको मैंने पहले ही बताया था कि अगर आप पोजीशन पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, क्योंकि हमने प्रोटेक्ट वाले option पे पोजीशन को सिलेक्ट कर लिया था, इसलिए इसके अंदर हम कोई भी बदलाव नहीं कर पा रहे थे। तो उसे हमने फिर से अनसेलेक्ट किया, फिर रोटेशन पे क्लिक किया।
एक बार फिर से इस इमेज को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे जाएँगे, पोजीशन एंड साइज पे जाएँगे। क्योंकि हमने इसके अंदर प्रोटेक्ट का ऑप्शन अप्लाई किया हुआ था, उसके अंदर हमने पहले ही इसे सेव कर दिया था, जिसके जिसकी मदद से उसके अंदर हम कोई भी चेंजेस नहीं कर पा रहे थे। इसीलिए हम दूसरे इमेज को अब सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने दूसरे ट्रायंगल को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, पोजीशन एंड साइज ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं अभी सारे ऑप्शन हाईलाइट हो रहे हैं। हमें इसका एंगल चेंज करना है। ये एंगल वाले ऑप्शन से आप यहाँ पे जितने भी डिग्री आप चेंज करना चाहते हैं, जितने एंगल पर आप रखना चाहते हो, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसी डिग्री में ये, उसी एंगल में ये रोटेट हो गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप चाहें तो इसे कैसे भी रोटेट कर सकते हैं। अगला option slant and corner radius का है। इसकी मदद से भी आप इमेज को रोटेट कर सकते हैं, लेकिन जो इमेज की साइज होगा वो बढ़ के आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप देख सकते हैं जो ट्रायंगल है वो रोटेट तो हुआ, लेकिन उसका साइज भी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ। तो इसका कॉर्नर से देख सकते हैं, ये कॉर्नर से ये इंक्रीज हुआ। तो इस प्रकार से आप पोजीशन एंड साइज का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प लाइन का है। इसके ऑप्शन के द्वारा आप ड्रैग किए हुए लाइन अथवा पिक्चर को फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। इसको आप तीन प्रकार से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि line, line style, arrow style. इसको आप सब, इसको आप अपने अनुसार कस्टमाइज भी कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं लाइन ऑप्शन का उपयोग क्यों महत्वपूर्ण है। आइए वीडियो को देखकर एरो स्टाइल के बारे में सीखते हैं। एरो स्टाइल की मदद से आप लाइन के आगे एरो लगा सकते हैं और उसके अंदर अलग-अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक लाइन को ड्रॉ करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एक लाइन को ड्रॉ किया। अब हम चाहते हैं इस लाइन के अंदर फॉर्मेटिंग करना या इसके आगे एरो को लगाना। उसके लिए आप सभी को फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करना है। जब फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स आएगा, फिर लाइन के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट लाइन का ऑप्शन पहले से सेलेक्ट है। उसके नीचे आप देखेंगे लाइन प्रॉपर्टी, जिसके अंदर स्टाइल का ऑप्शन है। अगर आप लाइन के स्टाइल को बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ से।
किसी भी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर लें। अगर आप उसके कलर को बदलना चाहते हैं, लाइन के कलर को बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसके कलर को बदल सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप लाइन के विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसके विड्थ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं विड्थ पे नंबर है। अगर आप उसके ट्रांसपेरेंसी को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप उसे यहाँ से कर सकते हैं। जितना कम नंबर सेलेक्ट करेंगे उसकी वो उतना ही डार्क दिखेगा, जितना ज़्यादा नंबर परसेंटेज बढ़ाएँगे वो उतना कम दिखेगा। फिर यहाँ पे एरो स्टाइल है, अगर आप एरो लगाना चाहते हैं लाइन के आगे तो आप इस तरीके से एरो लगा सकते हैं। अगर दोनों साइड एरो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। किसी भी टाइप के एरो को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर ये एरो की विड्थ है, आप उसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर उसे आप सेंटर में रखना चाहते हैं तो इसे आप सेंटर में कर सकते हैं। यहाँ कॉर्नर स्टाइल है कि आप उसे किस तरीके राउंडेड रखना चाहते हैं या फिर किस तरीके के रखना चाहते हैं, स्क्वायर में रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन शैडो का है। अगर आप लाइन का शैडो बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले यूज यूज शैडो पे क्लिक करें। फिर यहाँ पे पोजीशन है, जिस डायरेक्शन में आपको शैडो रखनी है उस पोजीशन को आप सेलेक्ट कर लें। फिर डिस्टेंस है, डिस्टेंस जितनी दूरी पर रखना चाहते हैं डिस्टेंस को यहाँ पे आप सेलेक्ट करें। अगर आप शैडो का कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप शैडो का कलर भी यहाँ से बदल सकते हैं। किसी भी कलर को आप सेलेक्ट करें जैसा आपको शैडो चाहिए। ट्रांसपेरेंसी से आपको कितना जो शैडो की शैडो कितना आप दिखा देखना चाहते हैं, डार्क या लाइट, वो आप इसे ट्रांसपेरेंसी से आप कर सकते हैं। लाइन स्टाइल, यहाँ से आप लाइन को स्टाइल को आप उसके फॉर्मेटिंग को आप ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आप चाहते हैं कि इसी स्टाइल को आपको लाइन में कोई फॉर्मेटिंग या स्टाइल करना है, जैसे आपने कलर को किया था उसी प्रकार से आप इसके फॉर्मेटिंग को खुद से क्रिएट करके उसे ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि आपको लाइन के बीच में कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए। यहाँ से आप इसके स्टाइल को मॉडिफाई कर सकते हैं, उसे क्रिएट कर सकते हैं और फिर इसे टूल बार में ऐड कर सकते हैं।
यहाँ पे लाइन स्टाइल दिखाया जा रहा है कि लाइन स्टाइल को आप कैसे बदल सकते हैं। अगर ऐड करना चाहते हो, उसे रीनेम करना चाहते हैं तो यहाँ ऐड पे क्लिक करके उसे रीनेम कर सकते हैं। अगला ऑप्शन एरो स्टाइल का है। एरो स्टाइल में भी आप एरो के स्टाइल को अलग अलग प्रकार के स्टाइल को आप बदल सकते हैं, खुद से क्रिएट कर सकते हैं। अगर इन सभी ऑप्शंस को आप अपने लाइन पे देखना, अप्लाई करना चाहते हैं तो ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, जो चेंजेस आपने किए थे, जो फॉर्मेटिंग आपने लगाए थे, वह फॉर्मेटिंग आपके लाइन पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप लाइन को फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, उसके अलग अलग डिजाइन में आप उसे बदल सकते हैं। अब एरिया के बारे में जानेंगे। क्या आप बता सकते हैं एरिया विकल्प का उपयोग क्यों और कैसे करते हैं? इसके द्वारा आप अपने ड्राइंग अथवा ऑब्जेक्ट के अंदर की गई फॉर्मेटिंग अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत से ऐसे ऑप्शंस हैं जिनकी मदद से आप उन्हें और भी बेहतर तरीके से दिखा सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि एरिया विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एरिया विकल्प के बारे में सीखते हैं। सबसे पहले सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। आप किसी भी स्लाइड को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें आपने इमेज को इंसर्ट किया है या इमेज को ड्रॉ किया है। हमने यहाँ पे स्माइली को ड्रॉ किया है तो हम इसके अंदर फॉर्मेटिंग करेंगे। अलग अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग करने के लिए एरिया विकल्प का उपयोग करेंगे। उसके लिए आप सभी को फॉर्मेट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, फिर एरिया विकल्प को सिलेक्ट कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं जो बाय डिफॉल्ट एरिया ऑप्शन पहले से सिलेक्ट होता है। यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं उस ऑब्जेक्ट का, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। कोई सा भी कलर आप सेलेक्ट कर लें। अगर आपको इसमें शैडो लगाना है तो आप इसे शैडो भी लगा सकते हैं। You shadow पे पहले क्लिक करें तो यहाँ पे शैडो का पोजीशन है कि आपको शैडो किस डायरेक्शन में लगानी है। जिस डायरेक्शन में भी लगानी है आप उस डायरेक्शन को सिलेक्ट कर लें। शैडो कलर है, शैडो कलर को आप अलग प्रकार के शैडो कलर ले सकते हैं। डिस्टेंस से आप कितनी दूर शैडो रखना रखना चाहते हैं, और ट्रांसपेरेंसी से आप जो शैडो है उसको कितना आप देखना चाहते हो, उसकी ट्रांसपेरेंसी कितनी है, जितना कम करेंगे आप वो उतनी ही डार्क होगी, जितना ज़्यादा करेंगे उसकी ट्रांसपेरेंसी उतना कम होगा। फिर यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन है, बाय डिफॉल्ट नो ट्रांसपेरेंसी पे सेलेक्ट है। अगर आप ट्रांसपेरेंसी पे क्लिक करेंगे, जो आपने कलर को सिलेक्ट किया है उसे आप कितना डार्क या लाइट देखना चाहते हैं वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। फिर इसके में टाइप है, ग्रेडियंट टाइप में कि आप किस तरीके के इसमें इफेक्ट लगाना चाहते हैं वो यहाँ पे दिया हुआ है।
आप इसके पोजीशन को यहाँ पे एक्स और एक्स सेंटर और सेंटर वाई दिया है कि आप दोनों से आप इसके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। जो आपने यहाँ पे ग्रेडियंट लगाया है उसके एंगल को भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जैसे जैसे हम इसकी डिग्री को, इसके एंगल को चेंज करते जा रहे हैं तो इसकी पोजीशन ही चेंज होती जा रही है। बॉर्डर पे भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से आप इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन कलर का है। इस ऑप्शन की मदद से आप खुद के कलर को क्रिएट कर सकते हैं। एक अलग से आप कोई सा भी कलर चूज करके उसके रीनेमिंग कर सकते हैं, उस कलर को आप ऐड कर सकते हैं, तो उसको आप बाद में इसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक कलर को सिलेक्ट किया। अगर उसके नाम को चेंज करना है तो आप यहाँ से नाम चेंज कर सकते हैं। अगर मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप उसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पे ऐड पे क्लिक किया तो हमने एक कलर को सिलेक्ट किया, उसका नाम हमने चेंज कर दिया। इसी प्रकार से आप ग्रेडियंट के अंदर भी आप एक अलग स्टाइल में खुद के ग्रेडियंट्स बना सकते हैं, खुद की फॉर्मेटिंग बना सकते हैं और उसको नाम भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट पहले से ही सेलेक्ट है। अगर आप इसका नाम को ऐड करना है, रीनेम करना है, तो आप यहाँ से रीनेम कर सकते हैं। हमने ग्रेडियंट 12 सेलेक्ट किया। इसी प्रकार से हैचिंग, फिर बिटमैप, आप इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, इनको आप एडिटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हैचिंग का ऑप्शन में स्पेसिंग है, एक अलग से लाइन हमने यहाँ पे किया। जैसे जैसे लाइन के आपके साइज कम करेंगे तो उतने इस लाइन के बीच में डिस्टेंस आता जाएगा। अगर लाइन के कलर को चेंज करना है तो आप उसे चेंज भी कर सकते हैं। जो लाइंस के एंगल है आप उसे भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप खुद के एक स्टाइल को क्रिएट कर सकते हैं, उसको आप नाम रीनेम करके उसका अपना नाम बना सकते हैं। जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो ये जो जहाँ से आप हैचिंग या कलर यूज करते हैं वहाँ पे ये आपका जो ऑप्शन है वो सेव हो जाएगा। ये सेव का ऑप्शन यहाँ से आप सेव कर सकते हैं उसे। आप इसे अलग से फाइल या फोल्डर में सेव कर सकते हैं। अगर कलर बॉक्स में ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से आप इसे ऐड भी कर सकते हैं।
इन सभी ऑप्शंस को देखने के लिए जो लाइन एंड फीलिंग का ऑप्शन है, आप वहाँ पे इन सभी ऑप्शंस को देख सकते हैं। अगला ऑप्शन बिट मैप का है। बिट मैप में भी आप अपने स्टाइल को क्रिएट कर सकते हैं, अपने फॉर्मेटिंग को खुद से उसे बना के उसे सेव कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे पैटर्न एडिटर है, यहाँ पे एक अलग से मैं पैटर्न बना रहा, यहाँ पे एक अलग से पैटर्न बनाया जा रहा है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इस तरीके के पैटर्न को बनाया। अगर मुझे इस पैटर्न को सेव करना है, जहाँ पे लाइन एंड फीलिंग है उसे देखना है, तो इसको मैं ऐड पे क्लिक करूँगा, उसे अलग से पैटर्न में क्रिएट कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अभी हमने इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज किया, फिर ऐड पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे आप अपने नाम से सेव कर सकते हैं इसे, किसी भी नाम से आप। हमने सी एस ट्वेल्व के नाम से इसे सेव किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप देखेंगे जहाँ पे बिट मैप का ऑप्शन है, तो जो आपकी फॉर्मेटिंग है वहाँ पे आ जाएगा। आप इसे अप्लाई कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट या किसी भी इमेज पे। हमने ओके पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये फॉर्मेटिंग आपके ऑब्जेक्ट पे आ गया। एरिया की मदद से आप कलर को क्रिएट, कलर को फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, हैचिंग जो इसकी स्टाइल है उसकी फॉर्मेटिंग को आप क्रिएट कर सकते हैं, अपने अनुसार बना सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने हैचिंग पे क्लिक किया, जो हमने अलग से फॉर्मेटिंग बनाया था वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो यही ऑप्शन, ये यही फॉर्मेटिंग आपके ऑब्जेक्ट पे आ जाएगा। इसी प्रकार से हमने बिटमैप के अंदर भी अपना फॉर्मेटिंग बनाया था, अपने एक स्टाइल को क्रिएट किया था। अगर उसे आप अप्लाई करना चाहते हैं ऑब्जेक्ट पे, बिटमैप को सिलेक्ट करें और जिस नाम से आपने सेलेक्ट किया था उसे सेलेक्ट कर लें। वह स्टाइल, वह फॉर्मेटिंग आपके ऑब्जेक्ट पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप एरिया की मदद से इमेज के अंदर अलग अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, उसे एडिटिंग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं टेक्स्ट विकल्प से क्या होता है? इसके द्वारा आप अपने ऑब्जेक्ट के टेक्स्ट को विड्थ, हाइट, स्पेसिंग और भी टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं। इसके द्वारा अपने टेक्स्ट को एनिमेशन में भी बदल सकते हैं या उसे एनिमेशन दे सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेक्स्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से टेक्स्ट विकल्प के बारे में सीखते हैं कि टेक्स्ट ऑप्शन से क्या होता है। सबसे पहले जिस पे भी आप टेक्स्ट विकल्प को अप्लाई करना चाहते हैं, उस पर स्टाइल लगाना चाहते हैं, उस टेक्स्ट को आप सेलेक्ट कर ले, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे अबाउट इंटरनेट को सेलेक्ट किया, फिर फॉर्मेट ऑप्शन को सेलेक्ट किया, यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। उसके बाद आप सभी को टेक्स्ट विकल्प को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, फिर टेक्स्ट ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लें। पहला ऑप्शन यहाँ पे टेक्स्ट है। अगर से आप हाइट और विड्थ के साथ उसे अरेंज करना चाहते हैं तो आप इस दोनों ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, फिट विद टेक्स्ट और फिट विद हाइट। फिर अगर स्पेसिंग देना है तो आप स्पेसिंग दे सकते हैं, यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। उसके बाद आप टेक्स्ट एनिमेशन पे क्लिक कर दें। अगर आप अपने टेक्स्ट पे कोई भी एनिमेशन लगाना चाहते हैं तो आप एनिमेशन लगा सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देखते हैं, हमने ब्लिंकिंग इफेक्ट को सेलेक्ट किया तो जो हमारा टेक्स्ट है वो ब्लिंक करने लग गया। फिर से टेक्स्ट को सेलेक्ट करें, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, टेक्स्ट विकल्प को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे इफेक्ट में आप देखेंगे अलग अलग ऑप्शन दिया हुआ है। अब हमने स्क्रॉल थ्रू ऑप्शन को सेलेक्ट किया। अब किस डायरेक्शन में आप अपने टेक्स्ट को मूव करना चाहते हैं तो आप उस डायरेक्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमने डाउन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया। फिर यहाँ पे प्रॉपर्टीज दिया हुआ है, start inside, text visual when exist, animation cycle, आप उसे कब तक एनिमेशन करना चाहते हैं, कितने सेकंड के लिए कंटिन्यूस, या फिर यहाँ पे टाइम डिफाइन आप कर सकते हैं। इंक्रीमेंट में पिक्सल्स है। अगर आप डिले करना चाहते हैं कि कितने डिले बाद आपका होना चाहिए, अगर ऑटोमेटिक करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिक, नहीं तो यहाँ पे आप टाइम भी डिफाइन कर सकते हैं। हमने ऑटोमेटिक पे सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट है, जो हमने स्क्रॉल डाउन का इफेक्ट सेलेक्ट किया था, तो ये उसी इफेक्ट में आ गया। जो आपका टेक्स्ट है वो टॉप से डाउन मूव हो रहा है। तो आप इस पे अलग-अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग, अलग-अलग प्रकार के इफेक्ट को लगा सकते हैं। फिर से आप टेक्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करके देखें। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार का ऑप्शन दिया हुआ है, स्क्रॉल बैक एंड फोर्थ। हमने इसे टू राइट सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। आप देख सकते हैं ये मूव हो रहा है लेफ्ट टू राइट।
इसी प्रकार से आप फिर दूसरे इफ़ेक्ट को आप चेंज करके देख सकते हैं। अगर आपको इस सबसे इफ़ेक्ट को हटाना है तो इसके लिए आप सभी नो इफ़ेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे स्क्रॉल इन ऑप्शन सेलेक्ट किया। यहाँ पर हमने कोई डायरेक्शन को सिलेक्ट नहीं किया था, इस वजह से इस पर कोई इफ़ेक्ट अभी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं। Blink, scroll through, scroll back to forth, scroll in. आप इन सबको सेलेक्ट करके अलग अलग डायरेक्शन में इनको टेक्स्ट को मूव कर सकते हैं, उस पर इफ़ेक्ट लगा सकते हैं, उसे ब्लिंक करा सकते हैं। अगर इन सभी से आपको आपको बाहर निकलना है, इन इफ़ेक्ट से बाहर निकलना है, इसके लिए आप सभी को नो इफ़ेक्ट विकल्प को सिलेक्ट करना है। टेक्स्ट के अंदर एनिमेशंस को हटा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप टेक्स्ट विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। क्रॉप पिक्चर विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? क्रॉप पिक्चर विकल्प की मदद से आप ड्राइंग के अलावा बाकी पिक्चर को आप क्रॉप मतलब कि उसे कट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं क्रॉपिंग ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से क्रॉप ऑप्शन का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, क्रॉप की मदद से आप इमेज को क्रॉप कर सकते हैं, उसे जहाँ से भी आपको कट करना है उसे कट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप इमेज को सेलेक्ट करें जिसे आप क्रॉप करना चाहते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक पिक्चर को इंसर्ट किया है, इसे हमें अब क्रॉप करना है। इसके लिए पहले इस पिक्चर को हम सेलेक्ट करेंगे, एक बार इस पे लेफ्ट क्लिक करेंगे। लेफ्ट बटन क्लिक करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाएँ, फिर क्रॉप पिक्चर को सिलेक्ट कर लें। एक बार वहां पे क्लिक करें तो इस तरीके से आपके पास एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ कीप इमेज साइज को सिलेक्ट करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए हुए हैं, लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम। जिस साइड से भी आपको क्रॉप करना है आप वहां से सिलेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं हमने यहाँ पे लेफ्ट साइड से नंबर को बढ़ाया तो ये लेफ्ट साइड से हल्का से क्रॉप हो गया। राइट साइड से हमने किया तो ये राइट साइड से हल्का सा क्रॉप हुआ। जितना आप क्रॉप करना चाहते हैं आप उस न, तो आप उस नंबर को बढ़ाएंगे, फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं जो इमेज है चारों साइड से वो क्रॉप हो चुका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से फॉर्मेट पे क्लिक करें, यहाँ पे स्केल का ऑप्शन दिया हुआ है, विड्थ और हाइट और इमेज साइज।
अगर आप इमेज के साइज़ को आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसके विड्थ और हाइट को बढ़ा सकते हैं। आप देख सकते हैं जैसे हमने उसके विड्थ और हाइट को बढ़ाया तो ये वहाँ से उसको, ये वहाँ से बढ़ चुका है और इमेज वहाँ से क्रॉप हो गया। फिर से क्रॉप इमेज पे क्लिक करें। ये विड्थ और हाइट का ऑप्शन है, इसे बढ़ाएँ। जब विड्थ हाइट बढ़ाएँगे, जो इमेज है, उसकी हाइट और विड्थ बढ़ जाएगी। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इमेज पहले से ज़्यादा बड़ी दिखाई दे रही है। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, क्रॉप पे क्लिक करें। अगर इसे आप पहले जैसे लाना चाहते हैं, ओरिजिनल साइज़ पे क्लिक कर दें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो इमेज पहले जैसे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप क्रॉप की मदद से आप इमेज को कट कर सकते हैं। इसकी विड्थ या हाइट जो इमेज की है उसे बढ़ा सकते हैं। अगर उसे आप फिर से पहले जैसे लाना चाहते हैं तो पहले जैसे भी ला सकते हैं। इस प्रकार से आप क्रॉप पिक्चर का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग का है। इस विकल्प के द्वारा आप अपने टेक्स्ट या ऑब्जेक्ट को अलग अलग प्रकार के स्टाइल में बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग के बारे में सीखते हैं। स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से जो पहले से ही फॉर्मेटिंग किए गए जो स्टाइल, उसे आप अपने टेक्स्ट या ऑब्जेक्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप सभी फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे बॉक्स आ जाएगा जहाँ से पहले से ही फॉर्मेटिंग किया हुआ है, वहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। हमने बैकग्राउंड ऑप्शन को सेलेक्ट किया, उस पर राइट क्लिक किया तो यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन आया और यहाँ पे आप अगर बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पे बहुत से कलर्स दिखाई दे रहे हैं, अलग अलग प्रकार के डिजाइन हैं, स्टाइल है, आप उनको सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हैचिंग का ऑप्शन है, बिटमैप का ऑप्शन है, इनमें से किसी भी एक स्टाइल को आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कर दें तो आप देखेंगे जो इसका बैकग्राउंड है वो चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगर इस ऑब्जेक्ट के अंदर, जैसे हमने यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अगर इसके अंदर कुछ आप चेंजेस करना चाहते हैं, इसे फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, तो आप इनमें से देख सकते हैं। ऑब्जेक्ट विदाउट फिल हमने इसे सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं इसके अंदर चेंजेस होगा। Without object with no fill and no line, तो देख सकते हैं यहाँ पे जो अलग अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग है। ऑब्जेक्ट विद एरो, तो आप देख सकते हैं जो एरो के साथ ये ऑब्जेक्ट आ गया है, जो स्माइली है।
यहाँ पे ऑब्जेक्ट की फॉर्मेटिंग और टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग दिया हुआ है, वो आप अपने अकॉर्डिंग उसे चेंज कर सकते हैं। अभी हमने ऑब्जेक्ट विद शैडो यूज़ किया तो आप देख सकते हैं इसकी शैडो बन के आ चुका है। फिर अगर इसे आप मॉडिफाई करना चाहते हैं, जो स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग है इसे आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करना चाहते हैं तो उस पर राइट क्लिक करें और मॉडिफाई पे क्लिक कर दें, तो आप यहाँ से इसे मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर उसके एरिया को, अगर उसके अंदर कलर को चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जैसे हमने ऑब्जेक्ट विद फिल पे क्लिक किया तो अब इसके अंदर जो हमने चेंजेस किया था, जो हमने पैटर्न, जो हमने स्टाइल चूज किया था वो इसके अंदर आ गया, जैसे कि आपको वीडियो के अंदर दिखाया जा रहा है। टेक्स्ट को आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सब टाइटल ऑप्शन को सेलेक्ट किया तो जो सब टाइटल का फॉर्मेटिंग है वो टेक्स्ट पे अप्लाई हो गया है। हमने आउटलाइन थ्री को किया सेलेक्ट, उसे मॉडिफाई किया हमने। जिस तरीके के भी आप कस्टमाइज करना चाहते हैं आप कस्टमाइज कर सकते हैं। हम यहाँ पे स्पेसिंग और बॉर्डर यूज कर रहे हैं। हमने स्पेसिंग को यहाँ से बढ़ा दिया। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो इसकी लाइंस और पैराग्राफ की जो स्पेसिंग है वो बढ़ गया है। लेफ्ट साइड से ये मार्जिन इसका ज़्यादा हो चुका है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। आप चाहें तो इस पर बुलेट्स लगा सकते हैं। ऑब्जेक्ट के ऊपर भी आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से अपने टेक्स्ट और लाइन के ऊपर फॉर्मेटिंग जो पहले से ही डिफाइन है उसे आप अप्लाई कर सकते हैं। आइए अब टूल्स के कुछ ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे। टूल्स मेन्यू का पहला ऑप्शन जो है वह स्पेलिंग का है। स्पेलिंग विकल्प के द्वारा आप अपने इम्प्रेस की स्लाइड पर टाइप किए हुए लाइन, पैराग्राफ के वर्ड्स के मिस्टेक को आप ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आप शॉर्टकट कमांड का भी उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कलर रिप्लेसर क्या होता है? कलर रिप्लेसर के द्वारा आप किसी पिक्चर में से कलर को पिक करके उसे किसी दूसरे कलर में बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर समझते हैं और सीखते हैं कि कलर रिप्लेसर का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से कलर रिप्लेसर के बारे में सीखते हैं। कलर रिप्लेसर की मदद से आप किसी भी पिक्चर का कलर को पिक करके उसे आप रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सबसे पहले आप किसी भी कलर को, किसी भी पिक्चर को सेलेक्ट कर लें। अगर आपने पिक्चर को इंसर्ट नहीं किया तो आप पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने फोर्थ स्लाइड को सेलेक्ट किया।
यहाँ पर हमने पहले से एक पिक्चर को इंसर्ट किया था, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम चाहते हैं जो इसके बैकग्राउंड का कलर है, उसे हमें रिप्लेस करना है। इसके लिए हम टूल्स ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, फिर कलर रिप्लेसर को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर इस ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लें, फिर पिक का ऑप्शन है, उसे सिलेक्ट करें। जिस कलर को भी आप रिप्लेस करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जाए, दिखाया जा रहा है, वहाँ पे आप क्लिक कर दें। उसे आप जिस कलर के साथ भी रिप्लेस करना चाहते हैं, रिप्लेस विद में उस कलर को आप सिलेक्ट कर लें, फिर रिप्लेस पे क्लिक कर दें। तो आप वीडियो में देख सकते हैं जिस कलर के साथ आपने रिप्लेस किया, उस कलर के बैकग्राउंड वैसे ही चेंज हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से कलर को पिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया और कलर को सिलेक्ट किया। कलर को सिलेक्ट करने के बाद पहले हमने यहाँ पे कलर को पिक किया, जैसे हमने पिक्चर पे क्लिक किया उसी कलर के कलर आ गया। अब रिप्लेस में जाके रिप्लेस विद में जिस कलर के साथ आप रिप्लेस करना चाहते हैं उस कलर को आप सिलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे ग्रीन कलर को सिलेक्ट किया और फिर जाके रिप्लेस पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं उस कलर के साथ वो रिप्लेस हो गया। हमने यहाँ पे ग्रीन को सिलेक्ट किया, फिर रिप्लेस पे क्लिक कर दिया। तो इस प्रकार से आप कलर रिप्लेसर की मदद से आप पिक्चर के किसी भी कलर को आप सिलेक्ट करके उसे दूसरे कलर के साथ आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कलर रिप्लेसर का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब मीडिया प्लेयर के बारे में सीखते हैं। मीडिया प्लेयर के द्वारा आप अपने इम्प्रेस की फ़ाइल पर अपने कंप्यूटर में से किसी भी लोकेशन से किसी भी वीडियो एंड MP3 file को प्ले कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि मीडिया प्लेयर का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से मीडिया प्लेयर के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप नाम से जानते हैं मीडिया प्लेयर। मीडिया प्लेयर की मदद से आप अपने स्लाइड में कोई भी म्यूजिक या वीडियो या MP3, आप किसी भी प्रकार के MP3, MP4 को अपने स्लाइड के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको टूल्स मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर मीडिया प्लेयर ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके का एक बॉक्स बन के आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे हमने गैलरी ऑप्शन को हाइड कर दिया। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं मीडिया प्लेयर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा।
ये ओपन का बटन है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपका मीडिया जहाँ पे भी है, आप वहाँ से इसे इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने वीडियोस ऑप्शन को सेलेक्ट किया और एक वीडियो को इंसर्ट किया हमने। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जैसे हमने इंसर्ट किया और प्ले के बटन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये वीडियो प्ले होने लग गया। अगर आप पॉज करना चाहते हैं तो यहाँ से पॉज कर सकते हैं, अगर स्टॉप करना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्टॉप भी कर सकते हैं। अब अप्लाई बटन पे क्लिक कर दें। जैसे आप अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे, जो वीडियो आपने इंसर्ट किया है वो आपके स्लाइड पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप फिर से किसी और वीडियो को ओपन करना चाहते हैं या इंसर्ट करना चाहते हैं तो इस बटन पे आप क्लिक करेंगे ओपन पे। फिर आपने जहाँ भी सेव किया है कोई भी वीडियो या M P four M P three आप उसे ओपन करके इंसर्ट करके अपने स्लाइड पे ला सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे दूसरी वीडियो को इंसर्ट किया, फिर इसे हमने यहाँ पे प्ले किया। इस तरीके से आप कितने भी वीडियो को या ऑडियो को इंसर्ट करके स्लाइड के अंदर रख सकते हैं, उसे प्रेजेंटेशन के रूप में उन वीडियोस को या ऑडियोस को दिखा सकते हैं। अगर आप ऑडियो को म्यूट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से म्यूट भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप मीडिया प्लेयर का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं मिनिमाइज प्रेजेंटेशन का उपयोग क्यों करते हैं? इसके द्वारा आप अपने प्रेजेंटेशन फाइल के साइज को रिड्यूस कर सकते हैं। इसके द्वारा अपने इमेज को कंप्रेस्ड कर सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने इम्प्रेस की प्रेजेंटेशन के समरी को देख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इसका उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से मिनिमाइज प्रेजेंटेशन के बारे में सीखें। मिनिमाइज प्रेजेंटेशन की मदद से आप अपने फाइल को कंप्रेस करके उसके साइज को कम कर सकते हैं, उसकी डुप्लीकेट स्लाइड, उसकी डुप्लीकेट फाइल बना सकते हैं। सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर मिनिमाइज प्रेजेंटेशन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें।
तो इस तरीके का एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करें। यहाँ पे आप दो ऑप्शंस देख सकते हैं, डिलीट अनयूज मास्टर पेज और डिलीट हिडन स्लाइड। अगर कोई हिडन स्लाइड है या फिर मास्टर पेज अगर उसे आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। फिर अगला यहाँ पे लॉसलेस कंप्रेशन और जेपीजी कंप्रेशन का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर इसे आप लॉसलेस कंप्रेशन की मदद से आप जो आपकी स्लाइड है, जो आपकी फाइल है, उसका आप साइज़ को कम कर सकते हैं, लेकिन जो इसकी क्वालिटी रहेगी, क्वालिटी पे कोई असर नहीं पड़ेगा। यहाँ से आप इसके साइज़ को कम कर सकते हैं। आप ये रेजुलेशन का ऑप्शन है, किस रेजुलेशन में आपको चाहिए, कितनी स्क्रीन में, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और फिनिश पे क्लिक कर देंगे। जो भी आपकी ये फाइल है इसे सेव करने के लिए पूछ रहा है, आप इसे अलग किसी नाम से सेव कर सकते हैं। लोकेशन सेलेक्ट कर लें और फिर फाइल नेम देके सेव पे क्लिक कर दें। अभी आप देख सकते हैं ये फाइल आपकी कन्वर्ट हो रही है। फिर ओके बटन पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं ये फाइल इसका डुप्लीकेट फाइल बन गया है। जो इसकी एक्चुअल साइज है उससे इसकी साइज ये कम है, लेकिन उसी के जैसे ये सेम टू सेम एक डुप्लीकेट फाइल बन चुकी है। तो इस प्रकार से आप मिनिमाइज प्रेजेंटेशन की मदद से एक दूसरी फाइल बना सकते हैं उसी के जैसे, और उसके साइज को आप कंप्रेस कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप मिनिमाइज प्रेजेंटेशन का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी इम्प्रेस की फाइल को क्लोज करें, फिर अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने इंसर्ट, फॉर्मेट और टूल ऑप्शन के बारे में सीखा, जैसे कि summary slide, animated image, movie and sound, object, format menu के विकल्प जैसे कि पोजीशन and size, line, area, text, crop, picture इत्यादि के बारे में सीखा।